Polity का एक छोटा सा टॉपिक डिस्कस करते हैं, बेहतरीन टॉपिक। देखिए, जैसा कि आपको पता है कि उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति का नाम सुने होंगे संविधान के अनुच्छेद तिरसठ में। आपको पता है कि उपराष्ट्रपति को अपने पद का वेतन नहीं मिलता है। उपराष्ट्रपति को अपने पद का वेतन नहीं मिलता है। अगर हम बात करें संविधान के अनुच्छेद तिरसठ में उपराष्ट्रपति का वर्णन है। किसका वर्णन है? उपराष्ट्रपति का वर्णन है। क्लियर है? उपराष्ट्रपति का वर्णन है। और यहां से आप एक चीज समझेंगे कि उपराष्ट्रपति को इसके पद का वेतन, यानी कि उपराष्ट्रपति पद का वेतन शून्य है, मतलब वेतन नहीं मिलता है। उपराष्ट्रपति जब सभापति के रूप में काम करता है, सभापति के रूप में काम करता है, राज्यसभा के सभापति के रूप में काम करता है, तो इस उपराष्ट्रपति को चार लाख रुपए प्रति माह दिया जाता है। कितना दिया जाता है? चार लाख रुपए प्रति माह। बोलिए कितना दिया जाता है? चार लाख रुपए प्रति माह दिया जाता है। तो कभी-कभी पेपर में आता है कि किसको अपने पद का वेतन नहीं मिलता है, तो सीधे इंसान उपराष्ट्रपति आंसर लगा देता है, ठीक है। लेकिन आपको एक ऐसा फैक्ट ध्यान से सुनेंगे कि उपराष्ट्रपति के साथ चार पद ऐसे होते हैं जिनको अपने पद का वेतन नहीं मिलता है। उपराष्ट्रपति के साथ साथ चार पद, ध्यान से देखिए, एक उपराष्ट्रपति, इनको अपने पद का वेतन नहीं मिलता है, क्लियर। महान्यायवादी, महान्यायवादी, इनको भी अपने पद का वेतन नहीं मिलता है। सॉलिसिटर जनरल, सॉलिसिटर जनरल, इनको भी अपने पद का वेतन नहीं मिलता है। और महाधिवक्ता, महाधिवक्ता, इनको भी अपने पद का वेतन नहीं मिलता है। तो एक बार पूरे बढ़िया से समझेंगे कि किनको अपने पद का वेतन नहीं मिलता। आमतौर पर polity अगर आप पढ़े हैं तो इतना पता होता है कि उपराष्ट्रपति का वेतन शून्य होता है, लेकिन आप उपराष्ट्रपति के साथ साथ इनको भी वेतन नहीं मिलता है। इनका अगर वेतन शून्य है तो महान्यायवादी को भी सरकार की तरफ से शून्य वेतन मिलता है, सॉलिसिटर जनरल को भी शून्य और महाधिवक्ता को भी शून्य वेतन मिलता है। कितना मिलता है? शून्य वेतन मिलता है। तो इस चीज को दिमाग में बढ़िया से बैठा लेंगे कि ऐसे चार से पांच या सात पद ऐसे हैं जिनको अपने पद का वेतन नहीं मिलता। उपराष्ट्रपति, महान्यायवादी, सॉलिसिटर जनरल, महाधिवक्ता, इनको नहीं मिलता है। उपराष्ट्रपति जब राज्यसभा के सभापति के रूप में काम करता है चार लाख मिलता है, या महान्यायवादी जब केस किसी आम व्यक्ति का भी केस लड़ता है तो वहां से पैसा प्राप्त कर लेता है। सॉलिसिटर जनरल, सॉलिसिटर जनरल यह भी उस प्रकार से, और महाधिवक्ता भी किसी अन्य व्यक्ति का केस लड़कर पैसा प्राप्त कर लेता है। इसे भारत सरकार की तरफ से एक भी रुपए नहीं मिलता है। तो ऐसे छोटी-छोटी जानकारी के लिए बने रहिए चैनल से। Thank you.